हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का इस ऑनलाइन वीडियो पे बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। आज हम स्टैंडर्ड 4th English subject देखने जा रहे हैं। लेसन नंबर है 15 और लेसन का नाम है अ कलेज। अ कलेज मतलब इत-, उसको हम कोलाज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोलाज। अंडरस्टैंड? Sachin Ramesh Tendulkar, इस व्यक्ति का जो फेमस क्रिकेटर है उसका इस पे कोलाज दिया है। First upon you just try to understand what is mean by collage. Collage मतलब क्या है? अगर किसी फेमस व्यक्ति हो या तो एक कौन सा तो सब्जेक्ट है, उस सब्जेक्ट के बारे में सभी जानकारियाँ जो कागज़ पे रहता है वो कट करके जब आप एक जगह चिपकाते हो, पेज पे कोलाज काम करते हो, तो उसको हम कोलाज बोलते हैं। अभी सचिन का मतलब उन्होंने रन्स कितने किए, उनके अच्छे अच्छे फोटोग्राफी, हम्म, ये जब आप कट करके एक पेज पे लगाते हो हम कोलाज बोलते हैं। ऐसे आप पेड़ का भी लगा सकते हो, पेड़ के पत्ते, पौधे, हाँ, अलग-अलग तरह के फूल, फ्रूट्स, उसको कट करके आप जब अपने एक रफ बुक में चिपकाते हो तो उसे हम कोलाज बोलते हैं। लेकिन सब्जेक्ट अलग-अलग रहता है। लेकिन इस पार्ट में Sachin Ramesh Tendulkar इनका जो बायोग्राफी है वो पूरा यहाँ पे दिया हुआ है। देखो, first upon try to understand for Sachin Tendulkar. Do you know Sachin Tendulkar? He was the famous cricketer. Date of birth, Sachin Tendulkar born for 24 April 1973। First test match उन्होंने कब खेला है? देखो, 15 नवंबर 1989 वर्सेस पाकिस्तान। पाकिस्तान के साथ उन्होंने अपने जीवन का पहला मैच, फर्स्ट टेस्ट मैच उन्होंने खेला है। उसके बाद first ODI means one day career, मतलब वनडे मैच उन्होंने 18 दिसंबर 1989, वो भी पाकिस्तान से ही उन्होंने शुरुआत किया है, पाकिस्तान के साथ ही उनका शुरू-, शुरुआत हुआ है। देखो अपने पूरे जीवन में उन्होंने कितने रन्स बनाए हैं, कितने सेंचुरी उन्होंने किया है, उन-, उन्होंने टेस्ट मैच में कितने रन्स बनाए हैं और उन्होंने हाफ सेंचुरी कितने बनाया है। देखो पहले हम देखते हैं उनके सेंचुरी। वनडे इंटरनेशनल में उन्होंने टोटल 49 सेंचुरी बनाया। यहाँ पे दिखता है ना आपको 49, मैं आपको एरो से समझाता हूँ। देखो टोटल कितने सेंचुरी बनाए उन्होंने, 49। उसके बाद है हाफ सेंचुरी, हाँ 96 उन्होंने हाफ सेंचुरी बनाया। और टेस्ट सेंचुरी, टेस्ट में 51 सेंचुरी और रन्स टोटल 15,921। और ओडी वनडे इंटरनेशनल मैच में उन्होंने रन बनाया है 18,426। और उनके जीवन का जो लास्ट मैच है उन्होंने किनके साथ खेला है? 14 नवंबर 2013 में वेस्ट इंडीज से। और वनडे का लास्ट मैच उन्होंने 18 मार्च 2012 में पाकिस्तान से खेला है। उन्होंने अपने जीवन में बहुत कम उम्र में उन्होंने क्रिकेट में एंट्री किया है। अक्सर ऐसे कहा जाता है बच्चों, देखो ध्यान से सुनो, कि लाइफ में एजुकेशन ही इम्पोर्टेंट नहीं है, हमें किस क्षेत्र में रुचि है वो हम करना चाहिए। अगर आपको स्पोर्ट्समैन बनना है तो बहुत बढ़िया प्रैक्टिस करो, सचिन तेंदुलकर की तरह आप भी खुद बन सकते हो। आपको पता है सचिन तेंदुलकर दसवीं में फेल थे, फिर भी उन्होंने इंडिया के भी ही नहीं लेकिन वर्ल्ड का फेमस क्रिकेटर बने। आ, हमें जो हम चाहते हैं, हमें जो पसंद है उस क्षेत्र में हम अपना करियर करना चाहिए। अगर आपको पेंटिंग बहुत अच्छा लगता है तो आप पेंटर बन सकते हो। अगर आपको खो खो कबड्डी अच्छा लगता है उसमें भी आप करियर कर सकते हो। हाँ, इसके बाद है उन्होंने वर्ल्ड्स के कुछ रिकॉर्ड्स ब्रेक किए हैं। कौन से रिकॉर्ड्स ब्रेक किए उन्होंने? First player to score a double century in men's, मतलब जो पुरुष क्रिकेट रैंक में उन्होंने 200 रन्स निकाले हैं वनडे इंटरनेशनल में। उसके बाद played the highest number of test ODI one day matches में। Then they only cricketer to score a hundred century in international cricket में। वो ऐसे एक शख्स है, ऐसे एक पर्सन है जो हंड्रेड टाइम सेंचुरी उन्होंने बनाया है। उनके बाद the only player no no first batsman to score fifteen thousand run, वो पहले ऐसे बैट्समैन है जिन्होंने अपने लाइफ में फिफ्टीन थाउजेंड रन बनाया है। उनके बाद उनको कुछ अवार्ड्स ऑनर्स इंडिया की तरफ से मिले हैं। अर्जुन अवार्ड मिला है, राजीव गांधी खेल रत्न मिला है, पद्मश्री मिला है, महाराष्ट्र भूषण और पद्म विभूषण, भारत रत्न, इतने सब अवार्ड्स उन्होंने अपने जीवन में हासिल किया है। ये बस क्रिकेट के उनका जो प्यार था क्रिकेट के ऊपर, क्रिकेट ने ही उनको ये सब अवार्ड्स दे दिया है। इसके बाद है my favourite cricketer. आपको एक कोलाज काम अपने नोटबुक में करना है। तो क्या करना है, सचिन के अलावा आपके जो भी फेमस स्पोर्ट्समैन है, हम्म, वो हॉकी का स्पोर्ट्समैन हो सकता है, कबड्डी का हो सकता है, क्रिकेट का हो सकता है। अभी बहुत सारे बच्चों का विराट कोहली, अभी जो न्यू इंडियन टीम में जो है वो भी फेमस हो सकता, किसी का फेवरेट हो सकता है। तो उसके फोटोग्राफ और उनके जितने भी बायोग्राफ अगर आपको मिला, डेट ऑफ बर्थ मिला, उन्होंने कितने आज तक मैच खेले हो, ये ये भी आप, आप बायोग्राफी कट करके कोलाज के तरह आपके नोटबुक में चिपका सकते हो। ऐसे आपको करना है। अंडरस्टैंड? इस लेसन के जो भी क्वेश्चन आंसर है मैं आपको व्हाट्सएप पे भेज दूंगा, तो आपको सी डब्ल्यू नोटबुक में वन टाइम लिखना है। Okay, thank you.